सूप्रबार आप सभी का मेरे इस व्लॉग में हार दिक स्वागत है आज का व्लॉग बहुत ही जाधा इंपॉर्टेंट होने वाला है तो एंड तक देखिएगा थोड़ा सा लंबा व्लॉग है पर यह हमारे तीन से चार महिने की महनत है मतलब हमने बहुत पहले यह व्लॉग शूट करना शरू किया था तो टाइम लगता है चीजों को अच्छा बनाने में आज का वीडियो होने वाला है ट्रांसफोर्मेशन मेक ओवर के बारे में हमारे बेडरूम का टोटली नहीं हुआ है ट्रांसफोर्मेशन आधा है पर यह तरह से पहला पार्ट है आप समझ लीजे डेकोरेशन डेकोर जो बोलते हैं वह हम बाद में करेंगे पर जो बेडरूम का टूर देता हूं पुराने बेडरूम का तापकि हम जब नया करें तो आपको पता चले कि हमनी क्या क्या चेंज किसके हैं सो इस तरह मैंने कुछ पॉस्टर लगाए है उधर देख सकते हैं बहुत सारी कीले है और इस बेडरूम में कुछ खास रंग वी रंग रंग भी नहीं है, it's kind of a boring and dull bedroom हम सबसे पहले इस room को करते है पूरी तरह से खाली, आप लोग time-lapse enjoy कीजिए और देखे हम कैसे करते है सब कुछ सबस्ति करते है झाल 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 तो मैंने वो इसके ही लगाई यह और देखें, अब यह बैड कुड़ा ही ला सकते है, वालो एसा लागी ट्रॉली ज़ता बना दिया इसको सबसे इंपॉड़न चीज हो जोगी चीज रहे हो उको कवर कर लो जहां पर आपको नहीं ज़िए तो कबसे पर हम एक यह बैड रंग कम रूम से बाहर नहीं नहीं लिए निगाज़ए तो इस बैड को पूरी तरह से कवर कर देंगे ताकि इसके उपना धूल मिटी और कलर अगरा कर रगाई पर जाए तो ना पर निगलने वारे तो इसकी बात पर हो जाए इससे पहले मैं लि पर इंग पर यहां पर बहुत सारी फोटो फ्रेम्स लगाए उए थी महां पर इतने यह आहां पे वीतने में मैं लाल पर महां पर हमने स्पीकर लगाय वा थैसी के निचे भी कटन लगाय हो था तो मिरे भी कुछ काम काना कि कुछ कम दे इस तरह की है लगाया हूँ और बूल भर रहे हैं, यह बीवी ने बना कर दिया है, तो एक एक स्पून लेने का और काम करने का, बच्छे वाले इसमें, मैं कुछ इस तरी से कर रहा हूं, यहां से एक चमच डालता हूं, फिर पैकर देता हूं, ताइस शूप ना जाए, और यह वाला पत्रा यह वाला पत्रा दिदाने का, यह निकाल लेते एकसे स, एसे लगाने का, और ऐसे बनाती है, आइसे पैले मसल लेता हूं, प्वाले चाहिए, प्रोस्स, यह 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 रहता है में प्रोसेस यह अरता है कि इसको सूखानी बढ़ने देने का एं फिर इसको घीस आ जाएगा आगे शाके अभी तो इसलिए हम पहले पुट्टी भर रहे ताकि हम आगे चलके इसको घीस सके अच्टे से बढ़ने पुट्टी बढ़ने लाएगा लेक्स अच्टी पर गरो पांस आप इना के पास ये जिग जैक लाइन बने लाएं यह जब करें लिए तो हमें को पता चलना चाहिए कि हम ने वहां पर जीज डाला है अब आप इसकार में रेडी हो चुके है पुट्टी पुट्टी लगा दिया देखो पूरा बड़ी अब बड़ी अब इसको वापस से गीसेंगे फिर वापस से लगाएंगे जसा यही परसेस चलता रहता है अब आप इंजय कि जी ताइम लाइब अब आप इसकार में लाइब अब आप इसकार में लाइब अब इसकार में लाइब अब हमारे कारे की आप इस तरह से है पूरी गहसाई हो चुकिया साफ साफाई हो चुकिया फिर से हमने पुट्टी लगाई है ताकि जो भी होल वगड़ा बचे थे वो सब भर जाए पूरा कमरा बहुत जादा मेहनत लगी आज तो दुआ निकल गया आज पूरा दिन बस वही किया गिसाई और हीना छोड़ी हाइट में छोटी है तो उसने नीचे वाला इससा पूरा यह वाला नीचे वाला इससा पूरे चार और उसने किया बागी आपने देख लिया होगा टाइम लैप्स में उपर वाला उपर वाला सब मैंने किया फिर बाद में शूट करना रहें दिया क्योंकि इतनी मिट्टी थी कि ट्राइपोड ब्राइपोड सब कुछ मिट्टी वाला हुआ ठीक है तो अब यह साफ सफाई करेंगे कल सुभे आज इन सारी जो यह पुट्टी असफेज सफे दिख रहें बहुत सारी जगा पर है वाइट वाइट नहीं दिख रहा होगा आपको डंग से इन सब को घिसाई करूंगा उसके बाद हम करेंगे प्राइमर तो चलिए काम शुरू करते हैं हमारा पाइनल पाइनल हो गया है अब प गिसाई किया सब कुछ पुट्टी पुट्टी लगाया उसका कचरा बहुत सारा गिरा होगा मेरी शकल सोड़ी सी सडी वी सी लग रही है पुर प्लीज एज़स कर लीजिए गा अब ही मेरी बीबी कर रही है दरवाजे साफ मदा फाइनल टच-अप हो रहा है एंड थेन हम घर में प्लास्टिक बिचाएंगे और फिर हम सरू करेंगे हमारा प्राइमर का काम कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस बहुत गंदा देखो इनकी हालत देखिये हालत देखिये काम वाली से भी बत्तर हालत हो गई यह बिचारीगी इसकी ममी देखेगी तो ऐसा सोचेगी कि मे अज़ों पहले सबसे इंपॉर्टन वहता है फ्लोर को फ्रोतेक्ट करना पूरी तरह फ्लोर को प्रोतेक्ट कर दिया है ज़सको ऑ चारों को प्रोतेक्ट कर दो एडालेंगे हम अब बेर भी ठोड़ेंगे हम औरेट्सिट और डर औन रीग रिखे अभी मैं प्राइमर हीला रहा हूँ, फिर से पता हूँ वो खुष्य दूद दे तो फोड़ आया है च्टिल मेरे प्लिय कर लेकर अब हम चलय अब हम प्राइमर लेंगे और प्राइमर में भी कैसा लपड़ा निकला लिका तो फाइनल इसबार हम लिकिया एक बिटीश प्राइमर्य वालों का दॉर चलिए अब आप अपलोग अब प्राइमर लग चुका है हमको करीबन करीबन एक देड़ घंटा जैसा लगा कहीं जाने का है सो हम जब वापस आएंगे उसके बाद दूसरा कोट लगाएंगे सो आप देख सकते हैं कुछ इस तरही से हुआ है और हर एक जगा पर वाइट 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 लगया है ये वाली दिवाल थोड़ी कम वाइट हुए देखे कि अभी फर्स्ट कोट ऑफ प्राइमर है इसलिए सो या और इस सीडी ने बहुत हेल्प किया हमारी थैंक्स टू हीना की मम्मी जो हमको ये मिली और अभी मिलता हूँ थोड़ी दर में ये ये देट वी या फूर और हम प्राइमर का सेकेंड कोट लगाने वाले है सो चली शुरू करते हैं कोट लगाने से पहले दिखा देता हूँ कि कुछ ऐसा दिख रहा है अब कोट लगाने के बाद कुछ ऐस्ट कि कुछ प्राइम देँ प्राइमर कोट ऑज दो कि का से फिवालों कि कोट बहा है Nhत्जा जा है जा प्राइमर कर रहा है पाइनली वो घड़ी आ चुकी है जब हम कलर मिक्स करवा रहे है और कलर अमारा बनवा रहे है और हमारी बीवी को पूछ सकते कितने मेहनत लगी है रामंत्र मंदिर वे और वहाँ पर आप देख सकते हैं कि कलर कॉंबिनेशन चल रहा है computer में थोड़ा सा machine number डालेंगे थोड़ा सा color गिरता है और color बन जाता है और फिर वो color लेके हम चले जाते है और घर जाके हम color करेंगे शाम होने आई है पूरी रात काम किया अभी देखें बहिए अंदर number feed कर रहे है color का number तो दो चार ड्रॉप कलर के गिरेंगे फिर मशीन में डालेंगे और इस तरीके से इसमें गया है बात में यह मिक्स होगा सेकेंड राउंड औफ प्राइमर हो चुका है एकदम दिवाल चका चक लग रही है और आप लोगों ने देखा कि यहां पर हमारे कोई इस दिवाल में क्या प्रॉब्लम आ गई थी ठीक है कल पूरी रात हमने इस पर काम किया आज पूरी रात हम फाइनली कलर करेंगे सो हमारी बीवी यहां पर अपने कलर वाले कपड़े पहन के रेडी हो चुकिया पिछले बार बार वाले सो चलिए काम शुरू करते हैं कलर करना इस नोट इजी एक्चली वाइट कलर किया है ना तो फेस पर आप देख रहो को कितनी लो लाइट आ रही है पूरा कमरा इतना चमक गया है ना चानक से पर एक्चली ऐसा है कि वाइट गंदा चल्दी हो जाता है इसलिए रख नहीं सकते हैं और मिक्सिंग चल रहा है और कलर अभी आया नहीं उससे पहले तो हमने कलर गिरवा दिया मेरी बीवी ने मेरे को डपा बंद के विना हिला ने दे दिया और मैं जा उसका इसलिए बहुत है अगली एक्साइड़ मून बहुत नहीं कर लोगे और सबस्क्राइल ने करें चल्दाट और अभी एक्सेंट वाल्स का फैल यह चल्द आपका नहीं इसलेग किया है वह पर पल और पार इसका नाम है इंटेंस पर ऑल एक सो लेट स्टार्ट अ अ मेरी बीबी पागल नहीं हो गई है वो कलर का डबा शेक कर रही है ताकि कलर अच्छे से मिक्स हो जाए यह है हमारा सेकेंड कलर जो हम बाकी की तीनों दिवालों पर मारने वाले हैं फर्स जो एकसेंट वॉल थी वो कम्प्लीट हो चुकी है झाल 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 फाइनली दर्वाजी के लिए भी कलर ले लिया है एंशिन पेंट का लिया है और इनर ले लिया है और आमारा ब्रश तूट गिया था तो ब्रश लेने आए थे हम और अब चलते हैं और घर पे फाइनल कलर चल रहा है पलागे ली तो फाइनली आप लोग ने वीडियो देख लिया है और आप लोग वीडियो के एंड तक आ गये है विच इस वेरी गुड़ तिंग सो आई होप के अब आपको बेडरूम का जो हम रिवील करेंगे तो अच्छा लगेगा आप लोगों के जाधा टाइम वेस्ट ना करते हों आपको एक चीज बाता देता हूं सारा कलर हमने किया है सब कुछ पुट्टी पुट्टी जो भी ब बार किया है कि कोई भी रूम हमने हमारी तरव हमारी पूरी शिदत से डी आई वाई से पूरा रूम तियार किया है तो थोड़ा बहुत मिस्टीक हमने बहुत सारी की है जो मैं आपको बताता हूं थोड़ दिर में बट चलिए अब आप लोगों को ज्याधा टाइंग वेस् नौर्मल जो बेडरूम रेड़ी किया है वो आपको हम दिखा देते हैं तो चलिए और इंजोई कीजिए सिनेमेटिक शॉट् मrant़ी की तेरूम आपको ज्याई वेस्साइन मैं पूस्माद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेर सब्सक्राइब और कमिल पर बताइए कि कैसा लगा और नेक्स्ट आप क्या चाहते हैं कि हम हमारा कौन सा रूम मेक ओवर करें ठीक है तो बताइए और इस रूम में भी बहुत सारी कमिया है और हमारे पास कुट्टा है हमारे कुट्टे ने बहुत सारी जीज़े खरापी किया जो मैं आपको नहीं दिखाया जिसे दरवाजे के बीचे उसमें बहुत सारे स्क्रैचिस मार दिये एक दो जग जिनके डिमांड थी के हम इस रूम को साफ करें तो साफ करने के बदले मैंने उनको यह रूम मेक ओवर करके दिया है तो अभी बहुत सारी चीज़े बाकी है फ्रेंग पोस्टर ब्ला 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 डेकोरेशन और बट जो अभी हुआ है वो आपको कैसा लग रहा है अप और ऐसे और भी व्लॉग्स आते रहेंगे हमारे को प्यार देते रहेंगे का प्यार की कमी दवनी नहीं जाईए और आपका प्यार तभी लिखेगा जब हो लाइक वाला बटन दबागे ठीक है तो बाबाई टेक केर आशर करता हूं कि आप लोगों को का दिन अच्छा हो मा वोट करने जरूर जाना और सोच समझ कर वोटिंग करना ओके मैं मिलता आपको किसी और व्लॉग में तब तक लिए आप अपना ध्यान रखे अपने माता-पिता के ध्यान रखे अपनी सुसाइटी को साफ रखे बाई-बाई ठेक केर बंदे मात्रम बाई-बाई अपने बाई-बाई